नमस्कार, Genext में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं राहुल गुप्ता। देश में आजकल चुनावी प्रक्रिया चल रही है। कई राज्यों में कई राज्यों में मतदान हो चुका है, कई राज्यों में मतदान की प्रक्रिया चल रही है। अच्छी बात यह है कि ज्यादा से ज्यादा मतदान प्रतिशत देखने को मिल रहा है। चुनाव आयोग की लगातार कोशिश है कि मतदाता जागरूक बने, मतदान केंद्रों पर पहुंचे, उनको मतदान के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी हो और इसका असर भी हो रहा है। ज्यादा से ज्यादा लोग मतदान केंद्रों पर पहुंच रहे हैं और पुराने रिकॉर्ड भी टूट रहे हैं। लेकिन अब मत, चुनाव आयोग चाहता है कि जो मत प्रतिशत 60 है, कहीं पर पैंसठ है, कहीं पर 70, कहीं पर तिरासी, इसको शत प्रतिशत किया जाए। वो कैसे होगा? वो ऐसे होगा जब भावी मतदाता हैं, जो भावी युवा हैं, वो पूरी की पूरी तरह से पूरी क्षमता के साथ मतदान केंद्रों पर आएंगे और मतदान में हिस्सा लेंगे। उनको जागरूक करने के लिए अब चुनाव आयोग ने मानव संसाधन मंत्रालय को एक सिफारिश की है। सिफारिश ये है कि पाठ्यक्रम में ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के पाठ्यक्रम में चुनाव से जुड़ी जागरूकता को पाठ्यक्रम में ही शामिल किया जाए। और अगर ये इसको होने में वक्त लगेगा, जाहिर तौर पर लग सकता है, तब तक एक बुकलेट तो कम से कम जारी कर दी जाए, एक छोटी सी पुस्तक जारी कर दी जाए, ताकि 15 से 17 साल की युवा युवतियों को चुनाव के बारे में जानकारी हो, चुनाव से संबंधित जो भी जानकारी चुनाव आयोग देना चाहता है वो जानकारी इन युवाओं को पहले से ही प्राप्त हो। 18 साल का होने से पहले ही उनको चुनाव के बारे में जानकारी हो। ये बहुत अच्छा सजेशन, सजेशन माना जा सकता है। और इसी सुझाव पर बातचीत करने के लिए दो खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। के जी सुरेश जी हैं, महानिदेशक आईआईएमसी दिल्ली से। बहुत बहुत शुक्रिया सर स्टूडियो में आने के लिए। और साथ ही साथ चक्षु राय जी हैं, पीआरएस लेजिस्लेटिव रिसर्च से। बहुत बहुत शुक्रिया सर स्टूडियो में आने के लिए। और हमारे साथ बहुत सारे युवा भी मौजूद हैं जो डीयू में पढ़ रहे हैं या फिर ग्राफिक्स सीख रहे हैं या फिर अलग अलग क्षेत्र में अभी पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं। उनके मन में भी कई सवाल है। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है Genext में। चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं सुरेश जी। सुरेश जी, ये सुझाव अपने आप में काफी अच्छा है, इसकी काफी सकारात्मक इसके बाद प्रतिक्रिया सामने आ रही है।
जी।
क्या लक्ष्य है चुनाव आयोग का, क्या बताना चाहता है 15 से 17 साल के युवाओं को?
देखिए, बेसिकली लगातार चुनाव आयोग एक सिस्टम में सिस्टमेटिक वोटर एजुकेशन प्रोग्राम के तहत जो है मतदाताओं में एक जागरूकता पैदा करने का बहुत सालों से प्रयास कर रही है। लेकिन अभी तक जो था एग्जिस्टिंग वोटर्स पर फोकस था। अब यह है कि फ्यूचर वोटर्स को जो है, जो भविष्य के वोटर्स हैं, उनको भी तैयार किया जाए। तो वो कहते हैं ना कैच देम यंग, तो आप शुरुआत में ही उनको जो है आपके उनके मन में वो वोटिंग के प्रति एक सम्मान, वोटिंग उनका एक कर्तव्य बनता है एक नागरिक के नाते, ये जो उनके अंदर वो एक भावना भरे और उसके बारे में जानकारी हो, उनके अधिकार क्या है।
मुझे लगता है कि इस पूरे उद्देश्य से उनमें जागरूकता पैदा हो ताकि वो एक मतदाता बनने के लिए, अब जैसे आप ड्राइविंग के लिए गा, गाड़ी निकालते हैं सड़क में, उससे पहले आपको ड्राइवर्स का जो है लर्नर्स लाइसेंस चाहिए, फिर आप गाड़ी का लर्निंग सीखते हैं। तो ये एक तरह से लर्निंग का एक एक्सरसाइज है गाड़ी, लोकतंत्र की गाड़ी चलाने के लिए, कि ये नहीं कि हम सीधे चले गए और वोट डाल दिया, ये कोई फेसबुक का लाइक नहीं है, जबकि फेसबुक का लाइक भी जो है काफ़ी सोच समझ के करना चाहिए।
लोकतंत्र की गाड़ी चलाने के लिए।
<laughs> लेकिन वोटर जो है, क्योंकि जब आप ये लाइक करते हैं, ये पाँच साल का लाइक है, और ये जो पाँच साल का लाइक है ये आपके लिए, आपके समाज के लिए अच्छे परिणाम और दुष्परिणाम दोनों ला सकते हैं। तो इसमें जागरूक होना बहुत जरूरी है। तो इसलिए मुझे लगता है कि ये जो एक बहुत बड़ा प्रयास है और बहुत बढ़िया प्रयास है, काबिल तारीफ है कि नसीम जैदी साहब इसको परस्यू कर रहे हैं। एक बार लिखा फिर वो दोबारा लिखे हैं उन्होंने। मुझे पूरा उम्मीद है कि एक तो नए पाठ्यक्रम अभी तैयार हो रही है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत, उसमें तो इसका होगा ही ये विचारणीय, लेकिन ये एक बार आ जाए, मुझे लगता है कि इसमें एक तो खैर आपके इसके बारे में, लेकिन साथ में ये जानकारियां भी इसमें होना चाहिए समावेश मेरे हिसाब से, जिसमें जैसे हर वोटिंग बूथ में क्या-क्या सुविधाएं अनिवार्य है, क्योंकि हाँ, यानी कि रैंप होना चाहिए जो विकलांग व्यक्ति हैं उनके लिए, पानी की व्यवस्था होनी चाहिए, बुजुर्ग लोगों के लिए जो है एक अलग पंक्ति का व्यवस्था होना चाहिए।
ये आदर्श मतदान केंद्र जो अलग अलग जगह बनाए जाते हैं।
इस तरह के जो फैसिलिटीज जो दिए गए हैं, क्योंकि अगर अपने मतदान केंद्र में वो उनको नहीं मिलता है तो वो अधिकार के साथ वो मांग सकते हैं।
चलिए इस पे और हम बातचीत करेंगे, लेकिन बहुत आसान शब्दों में आपने युवाओं को युवाओं की भाषा में बताया है कि ड्राइविंग सीट पर युवा है और ये उतना आसान नहीं है जैसे फेसबुक पे आप लाइक कर देते हैं, किसी भी सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट पर लाइक कर देते हैं।
जी जी।
इसमें बटन दबाने से पहले आप थोड़ा सा सोचें और सोचने के लिए आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। अपने आप में कितना बड़ा ये सजेशन है जो चुनाव आयोग ने भेजा है एचआरडी मिनिस्ट्री को?
राहुल, सुरेश जी ने जो पृष्ठभूमि रखी है वो एक बहुत ही अच्छी और काफ़ी विस्तृत है। जब हम इस विषय के बारे में सोचें तो हमें दो चीज़ें सोचनी चाहिए। एक चीज़ ये कि कितने वोटर आ रहे हैं वोटिंग बूथ में वोट करने के लिए, वो तो एक है और उसके ऊपर काफ़ी समय से काम चलता आ रहा है जैसे सुरेश जी कह रहे थे। और जो दूसरा भी जो पाठ्यक्रम में एडिशन या बदलाव या एक सेपरेट बुकलेट की बातचीत हो रही है, उसमें हमें ये देखना होगा कि हम जो हमारे प्रोस्पेक्टिव वोटर्स हैं उन्हें क्या बताना चाहते हैं। पहले हम उन्हें ये बताना चाहेंगे कि ठीक है वोट करना ज़रूरी है, बट आप वोट कर किसके लिए रहे हैं। तो कर किसके लिए रहे हैं वो ये है कि भाई एक कैंडिडेट खड़ा है, बट वो कैंडिडेट आगे जाके करेगा क्या, उसकी क्या जिम्मेदारियां होंगी। आ, मैं जब कभी किसी संसद सदस्य से मिलता हूं तो सबसे पहले मुझे ये बताया जाता है कि जो आजकल का वोटर है वो ये समझता है कि संसद का सदस्य या विधानसभा का सदस्य एक कॉरपोरेटर है या काउंसलर है। मेरी बिजली ठीक करवा दीजिए, मेरे घर के आगे सड़क बनवा दीजिए, मेरे बच्चों का एडमिशन करा दीजिए या नौकरी लगा दीजिए।
आ, वो इसके लिए नहीं इलेक्ट होते हैं। जो हमारा संविधान है वो हमारे संसद सदस्यों और विधानसभा सदस्यों को काफ़ी बड़ी ज़िम्मेदारी देता है। और वो ज़िम्मेदारी ये है कि वो कानून बनाएँ, सरकार के ऊपर अंकुश रखें, सरकार का बजट पास करें। और जब हमारा वोटर उनको इसलिए वोट करके लाता है कि जब भाई ये जीतेंगे तो मैं इनसे अपने काम करवाऊंगा, तो वो जो तो हम क्या करते हैं, हम अपने संसद सदस्यों और अपने विधानसभा सदस्यों का स्तर बहुत ही नीचे ले आते हैं। तो जो काम उन्हें करना है वो वो कर नहीं पाते हैं और उसके बाद इलेक्शन, अगला इलेक्शन जीतने के लिए वो हम सभी को लुभाने के लिए अलग अलग चीज़ें करने लगते हैं। मैं आपके लिए एक चिट्ठी लिख दूंगा ताकि आपका तबादला ना हो, पंद्रह चीज़ें हो सकती हैं। तो जब ये वोटर एजुकेशन के लिए हम अपना सिलेबस चेंज करें तो उसमें हम ये लिखें कि जो हमारा सिविक्स हमें अब तक पढ़ाता था, मुझे अपनी सिविक्स से दो ही चीज़ें याद हैं, एक कि लोकसभा में कितनी सीटें हैं, राज्यसभा में कितनी सीटें हैं, और लोकसभा में दो लोग मनोनीत होकर आते हैं और राज्यसभा में बारह लोग। इसके अलावा मुझे कुछ नहीं मालूम था।
जी, इसी पे बात को आगे बढ़ाते हैं। जो अभी से पाठ्यक्रम में काफ़ी चीज़ें उपलब्ध हैं कि आप उम्मीदवार कैसे बन सकते हैं, चुनावी प्रक्रिया क्या है, आदर्श उम्मीदवार या आदर्श मतदाता कौन होते हैं, इसमें एक्स्ट्रा अलग से क्या जोड़ा जा सकता है?
जी जी
आपको क्या लगता है मौजूदा जो पाठ्यक्रम है उसमें क्या क्या कमी है जिसको पूरा किया जाए?
देखिए, मैं जैसे चक्षु जी कह रहे थे, आपको सुन के ताज्जुब होगा कि मैं तो मीडिया प्रशिक्षण का स्कूल चलाता हूँ। वहाँ जो छात्र आते हैं उनको माना जाता है पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज चलाता हूँ, वहाँ जो छात्र आते हैं मैं उनसे पूछता हूँ कि ये बताओ कि राष्ट्रपति कैसे चुने जाते हैं, उनको ये नहीं पता। उपराष्ट्रपति कैसे चुने जाते हैं उनको ये नहीं पता। इलेक्टोरल कॉलेज में कौन कौन होता है, जो बेसिक जानकारियाँ जो है उसका मीडिया के छात्रों को, जो मतलब मीडिया में अच्छे स्कूल में पढ़ना चाहते हैं, उनको जानकारी नहीं है। तो क्या है ये पूरा सिस्टम, ये वेस्टमिनिस्टर सिस्टम या जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी जो हमने अपनाई है, इसमें ये सरकार चलती कैसी है, और उसमें ये बहुमत, उसमें ये एक तिहाई, दो तिहाई, ये सारा हिसाब किताब, इसको भी समझने की जरूरत है। ये नहीं कि मैंने जाके वोट कर लिया क्योंकि एक मेरा जाति या बरादरी का है इसलिए मैंने उसको वोट कर दिया, या इसलिए मैंने वोट कर दिया क्योंकि मेरे पापा उसको वोट कर रहे हैं, मेरी मम्मी वोट कर रही है, मेरी दादा दादी जो है उन्होंने उसी पार्टी को वोट किया है। ये नहीं, मैं अपने हिसाब से लगाऊं कि क्या-क्या एक वोटर में, एक कैंडिडेट में मुझे जो गुण जो है वो क्या-क्या देखने चाहिए। क्या जब वो कैंपेनिंग करता है तो वो क्या जाति, मजहब और चीज़ों का इस्तेमाल कर रहा है या नहीं, वो क्या पेड न्यूज़ इस तरह का चीज़ों का इस्तेमाल कर रहा है या नहीं। तो मैं एक उम्मीदवार को कैसे आंकूं?
उम्मीदवार को कैसे आंकूं और घर में बेडरूम में बैठे हुए चर्चा शायद होनी चाहिए परिवार के बीच में कि ये कल अगर मतदान है तो हम मतदान से पहले किस उम्मीदवार को किस तरह से तौल रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
ये चर्चा शायद अभी मिडिल क्लास, भारत के मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास या पर भारत के परिवारों में अभी ये आम चर्चा का विषय नहीं होता कि मतदान से एक दिन पहले हम चर्चा करें कि कौन उम्मीदवार खड़ा है, उसको उसमें क्या बुराई है क्या अच्छाई है।
राहुल, हमारे यहाँ पे मैं जनरलाइजेशन नहीं करना चाहूँगा, बट हमारे यहाँ पे जो चर्चाएं होती हैं घरों के अंदर, वो कभी विषयों पर नहीं होती। वो ये होता है कि ये इस उम्मीदवार की पर्सनालिटी ऐसी है, या ये उम्मीदवार गरीब है या अमीर है, या इसके पीछे क्रिमिनल रिकॉर्ड है कि नहीं है। ये जो चर्चाएं हैं ये ज़रूरी हैं, बट इनका स्तर थोड़ा सा बढ़ना चाहिए। कौन सा उम्मीदवार किस विषय के बारे में क्या सोच रहा है। सुरेश जी ने कहा न्यू एजुकेशन पॉलिसी आने वाली है। अगर मैं अगली बार, अगर मैं एजुकेशन के विषय में इंटरेस्टेड हूँ, 18 साल का हूँ मैं, और मुझे ये देखना है कि भाई मेरी ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में देश किस हालत में होगा, तो मैं अपने उम्मीदवार से पूछना चाहूँगा कि भाई जब आप चुनकर जाएंगे तो हायर एजुकेशन के ऊपर आपकी क्या राय रहेगी, आप किस तरह से लोगों को अपनी सरकार में कन्विंस करना चाहेंगे, क्या क्या आपका क्या आपकी सोच है, क्या आपका विचारधारा है और क्या आपका लक्ष्य है, क्या करना चाहते हैं आप।
जी, पूरा ये डिस्कशन नहीं हो रहा।
ये डिस्कशन नहीं हो रहा है अभी।
और उस बात की उम्मीद की जा सकती है जब पाठ्यक्रम में इस तरह की जानकारी 15 से 17 साल के युवाओं को दी जाएगी तो उनका दृष्टिकोण, उनका व्यापक नजरिया जरूर बढ़ेगा। और जब वो वोट डाले जाएंगे 18 साल की एज में, जब बटन दबाते वक्त उनके सामने सिर्फ ये नहीं होगा कि क्योंकि मुझे बटन दबाना है, क्योंकि मुझे किसी ने बोला है बटन दबाने के लिए, मेरे मामा ने, मेरे पापा ने, मेरी मम्मी ने बोला है, बल्कि खुद वो तय कर पाएंगे कि मैं बटन दबा रहा हूँ तो क्यों बटन दबा रहा हूँ। हमारे साथ कई युवा हैं, उनके मन में कई सवाल है, इनसे पहले बात करते हैं। क्या पूछना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं आप, बोलिए।
सर <clears throat> भारत के युवा होने के नाते मेरा एक प्रश्न मन में बार बार आता था और मैं पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट भी हूँ। सर भारत में लगभग साठ प्रतिशत युवा है जैसा हम जानते हैं, लेकिन आजकल का जो ट्रेंड चल रहा है सर गांव में खास करके आप प्रैक्टिकली जा करके देखेंगे तो कहते हैं अगर तुम पढ़ते भी नहीं हो, अगर लास्ट में कोई ऑप्शन है तो पॉलिटिक्स जिंदाबाद है। क्या सर ये पॉलिटिक्स एक ऐसा है जो यूपीएससी होल्डर जो इतनी मेहनत करके जीवन में इतना मेहनत करके आगे जाते हैं फिर वो पॉलिटिक्स में आ जाते हैं और उनको चलाते हैं। मुझे लगता है कि आज की जो जो पॉलिटिशियन आए उनको एजुकेशन क्वालिफिकेशन उन्हें दिखाना चाहिए, उनकी क्या है, उनकी राय क्या, उनके एक्सपीरियंस क्या है पूरे भारत को चलाने के लिए। मुझे लगता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
वाकई में बहुत अच्छा पॉइंट इन्होंने निकाला। सुरेश जी, आप इसमें क्या ऐड करना चाहेंगे, क्या बताना चाहेंगे?
नहीं नहीं, बिल्कुल यही मैंने कहा ना, कई चीज़ें हैं जिसको हम क्या सवाल पूछने जा रहे हैं। जब वो वोटर हमारे यहाँ आके नमस्ते करता है तो हम अक्सर जो है, जो कैंडिडेट है, तो हम उससे सवाल नहीं पूछते हैं, हम उसकी अपील को सुनते हैं कि उसके नए नए वादों को सुनते हैं। हमारे पास होना चाहिए कि जैसे ईवीएम मशीन के बारे में बताया जाता है, वैसे मैनिफेस्टो यानी घोषणा पत्र, हमें पिछले बार उसने जो लेकर आया था उस घोषणा पत्र को दिखाना चाहिए और कहा कि भाई पिछले बार तो तुमने ये ये वादे किए थे, अब ये बताओ कि इस बार तुमने ये इसमें से कितने वादे तुमने पूरा किया, आज तो तुम आ गए दोबारा, है ना, चलो मैं तुम्हें क्यों वोट दूं, तुमने कौन सा जो है वादे पूरे किए।
जी।
तो ये है वोटर एजुकेशन, जहां वोटर को मालूम है कि पिछली बार इसने ये वादे किए थे, आज फिर उसको जो है नया पैकेजिंग करके उसी वादों को लेकर आया है।
गरीबी हटाओ तो हम कब से लेकर सुन, सुन रहे हैं, लेकिन गरीबी हटी है क्या?
जो पहले चुनावी घोषणा पत्र लागू हुआ था, जारी किया था, उसका क्या हुआ, ये एक सवाल जरूर पूछा जा सकता है।
सर, क्योंकि मैं एक फ्यूचर में होने वाला एक वोटर हूँ, तो मैं इस नाते एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि जैसे कि इलेक्शन कमीशन ने अभी एचआरडी को निर्देश दिया है कि ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्राओं का पाठ्यक्रम में कुछ ऐसे निर्देश दिए जैसे कि जैसे कि वो वोटिंग में अच्छा प्रदर्शन कर सकें। तो क्या इसकी आवश्यकता, जैसे कि हमारे चुनाव उन्नीस सौ बावन में पहली बार हुए थे, आज 2017 आ चुका है, क्या इसकी आवश्यकता पहले नहीं पड़ी थी? इलेक्शन कमीशन अभी तक चुप क्यों था? मैं।
नहीं, देखिए, मैं समझता हूं कि देखिए पहले तो वोटिंग परसेंटेज बहुत कम हुआ करती थी, क्योंकि अक्सर वोट करने चाहते थे मतदाता, लेकिन वो वोट नहीं कर पाते थे, रिगिंग होती थी। आप जब वोटिंग पोलिंग बूथ पहुंचते तो आपको पता चलता था आपके नाम पर ऑलरेडी वोटिंग हो चुकी है। लोगों का जो है इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन नहीं होता था। आज सारा कुछ ट्रांसपेरेंट है, आप सिर्फ इंटरनेट खोलिए, आपको पता चल जाएगा कि आपका नाम है या नहीं, और अगर नहीं है तो ऑनलाइन ही आप अपना पर्ची भर सकते हैं ताकि आप रजिस्टर वोटर लिस्ट में आ जाए। तो अब टेक्नोलॉजी बदल गई है, सुविधाएं बदल गई है। पहले की तरह पहले जो है आपको इतना फोर्स लगाना पड़ता था, अभी भी फोर्स लगती है, लेकिन पहले तो खुलेआम आपको, मतलब आपको तो याद भी नहीं होगा। तो इस तरीके से घटनाएं होती थी, मेहम जैसा घटनाएं हुआ इस देश में। आ, तो कई प्रदेशों में आ, खुल्लम खुल्ला जो है जबरन बूथ को कब्जा किया जाता था।
जी आप
आपने कई फिल्मों में तो देखा ही होगा, और मोहर पे मोहर लगाए जाते थे। अब ईवीएम आ गया है, दुनिया भर के सिस्टम्स आ गए हैं, तो काफ़ी बदलाव हुआ है। लेकिन उसके बावजूद आज भी जो एक आदर्श स्थिति है, आज भी अक्सर हम देखते हैं कि कभी पचास प्रतिशत, कहीं पचपन प्रतिशत, यानी कि पैंतालीस प्रतिशत वोटरों ने वोट नहीं डाला है। क्यों नहीं? क्या जबरदस्ती करवाएं क्या हम? एक तरफ यह भी सुझाव आता है मैंडेटरी बनाया जाए, लेकिन मैंडेटरी बनाना डेमोक्रेसी के स्पिरिट के खुद के खिलाफ है। एक तरफ हम कहते हैं ये लोकतंत्र है, और लोकतंत्र में हम जबरन कह रहे हैं कि नहीं वोट डालो, अगर कोई नहीं वोट डालना चाहता। लेकिन कई लोग इसलिए नहीं वोट डालना चाहता। अच्छा, ये मानसिकता भी बदलना है जब ये पुस्तक आएगी तो, कि चलो आज छुट्टी मिल गई तो चलो पिकनिक चलते हैं, वोट नहीं डालना है, लेकिन हम पिकनिक वोट डाल के पिकनिक में जाएं।
वोट डाल वोट डाल के आप पिकनिक पे जाएं। जी
तो इसलिए आपने देखा होगा कई सेलिब्रिटीज, फिल्म एक्टर्स वगैरह जो है वोट डाल के वो अपना दिखाते हैं कि देखो मैंने भी वोट डाला। वो इसलिए कि आप नहीं जान रहे, आपने एक दिन की छुट्टी तो मना ली, लेकिन आपने किसको छूट दी है इस छुट्टी में, ये आपको सोचने की जरूरत है।
जी हाँ, कुछ तो कमी है, यही वजह है कि मत प्रतिशत शत प्रतिशत नहीं हो पाया है।
जी।
अभी भी कहीं पर साठ, कहीं पर पैंसठ, कहीं पर पिचासी, लेकिन शत प्रतिशत वोटिंग अभी भी दूर की बात लगती है। जी आप कुछ कहना चाहते हैं, बोलिए।
जी सर, जैसे कि ये सब ये जो प्लान बना है सर, ये इसलिए बना है कि 15 से 17 साल के बच्चों को इलेक्शन के प्रति जागरूक करने के लिए। सर मेरा ये मानना है कि बच्चे पहले से ही जागरूक हैं, उनकी पॉलिटिक्स के प्रति मेंटालिटी गलत है, इसलिए वो उसमें इतना ध्यान नहीं देते हैं। मतलब बच्चे अभी इतना आगे युवा निकल चुका है, उनको जानकारी पूरी पहले से ही है, डोमिनेंटली जानकारी है, बस वो मेंटालिटी गलत है पॉलिटिक्स के प्रति।
चलिए, आप कुछ कहना चाहते हैं? जी
सर मैं कहना चाहता था कि मतलब हमें जानकारी रहती है फिर भी उस चीज़ में इंटरेस्ट नहीं लेते हैं तो ये कहीं ना कहीं उसी की गलती है जो कि पढ़ाया नहीं गया हम लोगों को पहले। अगर हम लोगों को पहले इस बारे में बताया जाता तो उस बारे में सोच बदलती। तो अभी हमारी वही सोच है हाँ चुनाव आ गए हैं वोट डालना है डालने मतलब उसके पीछे क्या है क्या होगा उससे आगे क्या उनसे मिलेगा हमें क्या भविष्य में उनसे मिलेगा वो हम कोई सोचते नहीं है। तो ये हमें पहले पढ़ाना चाहिए अगर हमें बताते तो उससे हमें।
जी। तो आप दोनों साथ साथ बैठे हैं, लेकिन आप दोनों के विचार एकदम ही विपरीत आए हैं। <laughs> इनके विचार एकदम विपरीत है। उनका कहना है कि नहीं हम जागरूक हैं, और दूसरे शख्स से वो कहते हैं नहीं हम जागरूक नहीं, हमें अभी अभी हमें विचारों का भी उतना मंथन नहीं हुआ है। आपका क्या मानना है?
राहुल मैं
शत प्रतिशत होने में क्या कमी है अभी?
राहुल मैं दो चीज़ों पे टिप्पणियाँ करना चाहूँगा। पहले एक हमारे साथी ने कहा था कि आज कैसे चुनाव आयोग जाग गया, साठ साल से क्यों नहीं हुआ? ये बहुत ही अच्छा सवाल है और मुझे लगता है कि ये जो चीज़ है जब हम हम एक आज़ाद देश हुए थे तभी हो जानी चाहिए थी। अब क्योंकि वो नहीं हुई है इसलिए हम इस स्टेज पर आ गए हैं कि हमें उसके बारे में एक ऐसे कॉन्वर्सेशन लेनी पड़ रही है कि इसको सिलेबस में डाला जाए और उसको पढ़ाया जाए और उसकी बुकलेट की जाए। ठीक है, दूसरा सवाल ये उठ रहा है कि युवा जागरूक है और उसकी मेंटालिटी शायद पॉलिटिक्स के खिलाफ वो उतनी सही नहीं है, शायद पॉजिटिव नहीं है।
छवि शायद पॉजिटिव नहीं है पॉलिटिक्स को लेकर,
तो मैं एक अमेरिका का एक उदाहरण लेना चाहूँगा। अमेरिका में क्या होता है कि अगर आप दस साल के हो जाते हैं तो आप यंग रिपब्लिकन या यंग डेमोक्रेट हो जाते हैं। जो आपकी पॉलिटिकल अवेयरनेस है वो आपको आपके स्कूल में डेवलप की जाती है, आपसे बातें करी जाती हैं। हमारे यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। हमारे यहाँ पे मुझे क्या लगता है, और मैं इसमें गलत भी हो सकता हूँ, हम लोग जितने लोग इस कमरे में अभी हैं हम किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के सदस्य नहीं हैं। ना किसी ने हमसे आके पूछा, ना हम बनना चाहते हैं, क्योंकि किसी हमने अभी तक जो पॉलिटिक्स मुझ, मुझ, हाँ नहीं, मुझे क्या लगता है कि अगर हम लोग एंगेज नहीं, अभी तक क्या है जो भी हम लोग बात कर रहे हैं वो इन्फॉर्म्ड वोटर की बात कर रहे हैं, ठीक है, और जो अब बात होने जा रही है वो इन्फॉर्म्ड वोटर से हट के आगे एंगेज्ड वोटर की होने की जा रही है।
तो एक ये क्या अच्छी बात है बुरी बात है, क्योंकि आप एक तरह से बायस्ड भी नहीं है।
ये जो प्रक्रिया है कि आपने पाँच साल में एक बार आके अपना बटन दबा दिया, वहाँ से हमें हट के ये देखना पड़ेगा कि जो हमारा वोटर है वो इलेक्शन प्रोसेस के साथ और पॉलिटिकल प्रोसेस के साथ उस पाँच साल में कैसे एंगेज कर रहा है। मैं आपको आज बता सकता हूँ कि भाई ये अगर आपको एक अच्छा वोटर होना है तो इस इस तरह चीज़ों का आपके बारे में सोचना चाहिए। आपको अगले पाँच साल बाद वो याद रहेगा। जो हम ये बात कर रहे थे कि भाई क्या चुनावी मुद्दे थे, उस पर क्या काम हुआ, पाँच साल बाद आपको कौन आके रिपोर्ट कार्ड देगा?
जी।
ये तो आपको रेगुलरली लेना पड़ेगा ना।
रेगुलरली आप टच में रहें, एंगेज रहें, जैसा कि शिक्षु जी ने कहा है, क्योंकि जिस वक्त वोटिंग हो रही है उसके एक दो हफ्ते पहले से दिमाग में सवाल उठने शुरू हो जाते हैं कि चुनाव आने वाला है, वोट देना है, मुद्दे क्या हैं, कौन उम्मीदवार है। लेकिन चुनाव खत्म हो जाने के बाद भी पैनी नजर, कड़ी नजर जरूर होनी चाहिए पूरे सिस्टम पर, आपने जिस उम्मीदवार को चुना है उस पर, और पूरा रिपोर्ट कार्ड आपके दिमाग में भी होना चाहिए कि क्या काम हो रहा है। छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होते हैं।
हर दिन बदलती खबरें, हर पल बनती नई सुर्खियाँ। खबरों की रफ्तार के साथ हर दोपहर दुनिया की ताजा तस्वीर। दोपहर समाचार रोजाना दो बजे सिर्फ DD News पर।
ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Genext. आज हम बात कर रहे हैं चुनाव आयोग ने जो सुझाव दिया है एचआरडी मिनिस्ट्री को कि बारहवीं और ग्यारहवीं कक्षा के पाठ्यक्रम में चुनाव से जुड़ी जागरूकता को पाठ्यक्रम में ही शामिल किया जाए, सिलेबस का हिस्सा बनाया जाए। इस बारे में बातचीत कर रहे हैं। युवाओं के मन में बहुत से सवाल इस सुझाव को लेकर आ रहे हैं, उनसे एक बार फिर से बातचीत करते हैं। जी,
आपने जैसे बोला कि जो नीचे स्तर से वोटर्स हैं उधर उनको ना रख के ऊपर स्तरों के काम होने चाहिए ज़्यादा। बट जैसे जो बेसिक काम है सड़क ही करना, छोटे लोग हैं उनके लिए तो रास्ता बन जाए वो बहुत बड़ी बात होती है, उनकी गलियां साफ रहें, क्लीनलीनेस, स्वच्छ भारत जो भी चल रहा था वो सब ध्यान में होना चाहिए। तो वो चीज़ों उनको पहले रख के वो काम पहले करके बाद में जो पार्लियामेंट काम वर्क है जो भी है वो बाद में होना चाहिए, क्योंकि वोटर सबसे पहले वही देखेंगे कि हाँ हमारा एरिया साफ है, हमारे एरिया में काम हो रहा है, पानी आ रहा है, बिजली आ रही है, वो सब चीज़ों पे।
ये अलग अलग स्तर के प्रतिनिधि होते हैं, काउंसलर होते हैं, पार्षद होते हैं, एमएलए होते हैं, एमपीज होते हैं।
हाँ, तो मैं मैं थोड़ा आपसे सहमत नहीं हूँ इस बारे में।
जी
वो मैं सहमत इसलिए नहीं हूँ कि जो हमारे जनप्रतिनिधि हैं, जैसे राहुल कह रहे थे, वो अलग अलग स्तर पर है। सो जब से जो सबसे पहला स्तर है वो ये है कि पंचायत हो गई, म्युनिसिपल काउंसलर हो गया, तो वो आपका लोकल काम देखता है कि आपकी स्ट्रीट लाइट जल रही है कि नहीं चल रही है, आपका सीवेज चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ये उसकी जिम्मेदारी है। इसके बाद के जो आपके जनप्रतिनिधि हैं वो आपकी डे टू डे लाइफ ठीक चल रही है नहीं चल रही, ये उनकी जिम्मेदारी नहीं है। तो हम लोग गलती क्या कर रहे हैं, जो हमारे काउंसलर की जिम्मेदारी है वो हम अपने एमपी और एमएलए से एक्सपेक्ट करते हैं। तो इसका मतलब ये है जो हमारे काउंसलर को काम करना था वो वो नहीं कर पा रहा है, ठीक है, क्योंकि रोज़ आपको एक ऊपर से फ़ोन आता है कि अच्छा भाई ये करा दीजिए। इसका नुकसान क्या होता है कि आपकी पहुंच है एमपी या एमएलए तक, मेरी शायद ना हो, तो आपका काम हो जाएगा, मेरा काम नहीं होगा। बट जो म्युनिसिपल काउंसलर है वो एक छोटे एरिया को देखता है, उसकी पहुंच उस छोटे एरिया में काफ़ी अच्छी तरह से रहती है।
जी।
एक एमपी की कॉन्स्टिट्यूएंसी कुछ ऑलमोस्ट 10 से 12 लाख लोगों की होती है। एक आदमी उस 10 से 12 लाख लोगों की कॉन्स्टिट्यूएंसी में काम नहीं करा सकता है। इसीलिए हमने ये एक tiered system of public representatives को रखा हुआ है। तो मेरा कहने का मतलब ये था कि जो टॉप टियर का आपका जो रिप्रेजेंटेटिव है, आप उसे सोचने का काम करने दें, सरकार पर अंकुश का काम करने दें, और जो आपका पहले टियर का रिप्रेजेंटेटिव है आप उससे अपने ज़मीनी काम करवाएं।
जी। जी, वाकई में इस मुद्दे को अगर और गहराई से समझा जाए, काफी अच्छा सजेशन है। ये इनपुट जरूर पाठ्यक्रम में शामिल हो सकता है कि अलग अलग स्तर के जो प्रतिनिधि हैं उनकी अलग अलग ड्यूटीज क्या है।
और उनका दायित्व तो क्या है, उनकी जिम्मेदारी क्या है, इसके बारे में जानकारी होना जरूरी है।
जी
मुझे याद है बहुत साल पहले एक वरिष्ठ नेता ने, केंद्र में बड़े मंत्री हैं, उनको मजबूरन बाहर अपने गेट के बाहर बोर्ड लगाना पड़ा कि कृपया गैस के कनेक्शन के लिए और ट्रांसफ़र के लिए मेरे घर पे ना आए, क्योंकि ये मेरा काम नहीं है, मुझे देश को चलाने दीजिए, मैं ये छोटे कामों में नहीं पड़ सकता, उसके लिए अलग अलग लोग हैं। अगर आपको करवाना भी लोगों को समस्या है तो लोग जाएंगे अपने प्रतिनिधि के पास, लेकिन किस प्रतिनिधि के पास कौन सा काम लेके जाना है ये जानकारी होना भी जरूरी है, जैसे चक्षु जी कह रहे हैं। दूसरा आपने जो सवाल उठाया बहुत इंटरेस्टिंग है कि एक उदासीनता जरूर है। देखिए ये वोटर एजुकेशन का कहीं ना कहीं ये भी एक ऑब्जेक्टिव है। बड़े अफसोस की बात है, थोड़ा बहुत सच्चाई भी है, उसको फिर बड़ा चढ़ा के दिखाया भी जाता है हमारे फिल्मों में, हमारे टीवी सीरियल्स में। हम हमेशा राजनेता को एक खलनायक की तरह दिखाते हैं, मतलब इस देश में जितनी समस्याएं उसके लिए सिर्फ नेता जिम्मेदार है। मुझे लगता है कि हम सब जिम्मेदार हैं, हम सब अपने अपने जगह जिम्मेदार हैं। कितने अध्यापक अपने ठीक ठीक से काम कर रहे हैं, कितने वकील अपने ठीक से काम कर रहे हैं, कितने डॉक्टर अपने ठीक से काम कर रहे हैं, कितने जो है जो मुलाजिम है सरकारी वो अपना ठीक से काम कर रहा है। हम ये सब तो नहीं देखेंगे, सारा जो ठीकरा जो है हम फोड़ेंगे नेता के सर पे। तो ये जो सोच है कि भाई नेता ही जिम्मेदार है हर चीज़ के लिए, हमारे दुर्दशा के लिए, ये लोकतंत्र के लिए बहुत घातक है। लोकतंत्र में अगर हमको रहना है तो लोकतंत्र को मजबूत करना है तो अच्छे नेता भी इस देश में रहे हैं, है तो बिल्कुल आपको भी आदर्श नागरिक बनना पड़ेगा, आपको भी आदर्श मतदाता बनना पड़ेगा।
आदर्श आपको मतदाता, आदर्श नागरिक भी आपको भी बनना पड़ेगा।
तो हम अगर आदर्श नेता की उम्मीद करते हैं तो मुझे ये लगता है कि हम साथ में साथ हम भी प्रयास करें, और इसलिए उदासीन होने की जरूरत नहीं है, आपको सक्रिय भी होने की जरूरत है।
जी जी। जी
जैसे एक सवाल एक युवक ने पूछा बहुत बढ़िया कि पॉलिटिक्स, वो अंग्रेजी में वो जो कहते हैं कि politics is the last refuge of a scoundrel, ये नहीं कि भाई कोई और काम नहीं मिला तो चलो राजनीति कर लेते हैं, मैं डॉक्टरेट नहीं कर पाया, मैं ये नहीं कर पाया, एमबीए नहीं कर पाया, चलो यार राजनीति में चलते हैं। ये नहीं है। राजनीति एक ज़माने में इस देश का जो पूरा एक इतिहास है, स्वतंत्रता आंदोलन में सबसे बेहतरीन लोग, सबसे आई आईसीएस छोड़ के नेताजी बोस आए, ऐसे लोग जो टॉप मोस्ट लॉयर्स थे, महात्मा गांधी जैसे लोग, ऐसे लॉयर्स, पंडित नेहरू जैसे लोग, और जितने बड़े मतलब लोग हैं, कामयाब लोग, वो अपना करियर को पीछे छोड़कर वो लोग आए।
जी, वाकई में हमारे सामने बहुत ऐसे उदाहरण हैं
तो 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 अभी भी ऐसे लोग हैं, काफी पढ़े लिखे लोग हमारे इसमें आए हैं। तो ये कहना कि वो बिल्कुल बेकार है, ये एक परसेप्शन बना हुआ है, इसको भी बदलने की जरूरत है।
और इसको भी हम पाठ्यक्रम में शामिल करके बदल सकते हैं परसेप्शन को।
बिल्कुल
जी, आप कुछ कहना चाह रही हैं?
सर डोंट यू थिंक कि हम वोटर्स को अपने कैंडिडेट्स के क्रिमिनल रिकॉर्ड्स के बारे में पता होना चाहिए कि वो कितना क्लीन है या कितना नहीं, क्योंकि this is also one of the most important factor जिसको दिमाग में रख के हम कैंडिडेट हम वोटर्स कैंडिडेट्स को वोट करते हैं। सो।
जी, आ, आ, अच्छा इशू है आजकल काफी।
नहीं, देखिए एफिडेविट में उसको ये भरना पड़ता है कि कितने केस उसके खिलाफ जा रहे हैं, और कई वेबसाइट्स हैं जो क्लियरली इन सब मुद्दों को लेकर सामने आती है, जो कहती है इलेक्शन वॉच जैसे कई संस्थाएं हैं जो इसमें सामने स्टैटिस्टिक्स डेटा कि किस पार्टी से कौन सा उम्मीदवार है, उस पर कितने आपराधिक मामले हैं, कितने भ्रष्टाचार जो भी हैं, वो सारे मामले जो है। अब तो देखिए इतने कानून में परिवर्तन हो गया कि आप कई मामलों में अगर आप इन्वॉल्व हैं तो आप तो चुनाव लड़ भी नहीं सकते हैं। तो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स आगे भी होगा, लेकिन ये ज़रूर है कि वो तभी होगा जब आप जागरूक होंगे, जब आप पढ़ेंगे लिखेंगे, अखबार पढ़ेंगे, टेलीविजन में जानकारी देंगे, ये बहुत जरूरी है।
मैं
सिर्फ वो पुस्तिका जो आएगी इलेक्शन एनसीईआरटी की, सिर्फ वो पढ़ने से नहीं होता, वो है कि आपको भी जो है अखबार पढ़ने होंगे, आपको अपने आप जागरूक रखने के लिए सिर्फ एक पुस्तक पढ़ने से नहीं होगा, आपको देखना होगा कि कौन क्या कह रहा है। और एक अखबार नहीं पढ़ना है, कई अखबार पढ़ने हैं। एक अखबार हो सकता है कि एक विचार विशेष को ही आगे बढ़ाएं।
जी, अब कई सारे विचारों को जाने की जरूरत है।
मैं
जल्दी से एक सवाल और ले लेते हैं, आप बताइए क्या कहना चाहते
जी, मैं पहले तो बताना चाहता हूँ कि मैं एक पंजाब का नागरिक होते मैंने पहली बार इस बार वोट डाला और काफ़ी सराहनीय काम किया था वहाँ पे इलेक्शन कमिश्नर कमीशन ने। इस तक कि हमें पहली बार वोट डालने के लिए सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन भी मिला था। और पर मेरा क्वेश्चन ये है कि नोटा और नेगेटिव, उससे पहले जो एक नेगेटिव पोलिंग के लिए एक ऑप्शन होता था जिसके लिए फॉर्म सतारह मिलता था, उसके लिए इतनी जागरूकता क्यों नहीं फैलाई जाती?
हैं? हम्म, क्या उसके लिए जागरूकता की कमी है? नोटा और बाकी जो प्रोविजंस किए गए
देखिए, कम जानकारी है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है नोटा के बारे में, लेकिन बहुत ज़्यादा नोटा का प्रचार होना नहीं चाहिए। अगर सबके सभी नोटा कर दिए, मुझे लगता है कि वो है पूरा गुस्सा गुस्सा है अपनी जगह जायज़ है, लेकिन हमको एक सही उम्मीदवार को चुनना है।
कि गुस्सा नोटा पे ना उतर जाए, गुस्सा नोटा पे ना उतर जाए।
और हमारे पास ठीक है, एक जैसे आपने बताया चक्षु जी ने कि यंग डेमोक्रेट्स यंग रिपब्लिकन, वहाँ पॉसिबल इसलिए क्योंकि बाइपोलर सिस्टम है, दो ही पार्टी है। यहाँ तो पचास पार्टियाँ हैं, आप कितने ग्रुप्स बनाएंगे? तो यहाँ कुछ एक multi religious, multi linguistic, multi ethnic है ना, एक हमारा समाज है, तो यहाँ विचार अलग हैं, मतभेद अलग, मत अलग हैं। तो लेकिन इसके बावजूद मैं पूरी तरह सहमत हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज को भी एक पॉपुलर लेवल पर जो एंगेजमेंट है उसे करने की ज़रूरत है।
चलिए, कार्यक्रम का वक्त यहाँ समाप्त हो रहा है। जल्दी से आपसे टिप्पणी चाहेंगे, मिनिमम क्या हासिल किया जा सकता है इसको इंप्लीमेंट करने के बाद, क्या मिनिमम हासिल किया जाएगा अपनी चुनावी जो प्रक्रिया होती है उसमें,
मेरे ख्याल से मिनिमम नहीं, हम लोग अभी एक मिनिमम स्टेज पर हैं, इसके बाद जो भी हासिल होगा वो इससे ऊंचा होगा। मेरी अपील आप सभी लोगों से ये, हाँ, मुझे मुझे ये लगता है कि जो एक्स्ट्रा ये हासिल होगा उससे ये है जो कि हमारे आने वाली पीढ़ियां हैं, जो वोटर हैं, वो ये देखेंगे कि विषयों को और वोटिंग को और इलेक्शन प्रोसेस को किस तरह बड़े दायरे से सोचें।
मिनिमम क्या एक्स्ट्रा हासिल किया जा सकता है सवाल
अभी जो हमारा दायरा है वो बहुत संकीर्ण है सोचने का, तो मेरे ख्याल से पढ़ने के बाद वो दायरा बढ़ेगा और लोग इन चीज़ों के साथ, इन चीज़ों पर और डिस्कशन करेंगे। अभी क्या है, थोड़ा सा अमीर वोटर, गरीब वोटर, इन चीज़ों पर बात रहते आती है, criminal candidate, non criminal candidate. जब जब डिस्कशन का स्तर बढ़ेगा तब हम और डीप जाएंगे इन विषयों पर, ये मुझे लगता हो सकेगा।
सुरेश जी, आखिरी टिप्पणी।
बिल्कुल, जागरूक वोटर ही एक कामयाब लोकतंत्र का जो है जिसे कहते हैं की है। और आप जागरूक जब बनेंगे तो आपके विषय भी सोचने के जो है दायरा बहुत बढ़ेगा और उसमें आप ये भी देखेंगे कि इसका पास्ट परफॉर्मेंस क्या है, इसने पहले कितना काम किया है, इसका रिकॉर्ड कैसे रहा है एक एक कैंडिडेट का। ये नहीं कि सिर्फ जाति किस विशेष का है, पार्टी किस विशेष का है, लेकिन ये भी देखेंगे कि इसने कितना काम किया है, क्या काम किया है और आगे इसकी क्षमता क्या है, ये क्या वो उतने ही वायदे कर रहा है जो संभव है या नहीं संभव है, और इसने किस मुद्दों को लेकर क्या वो उत्तेजित भाषण दे रहा है।
जी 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 जी
उत्तेजित भाषण जो आज कई नेता समझते हैं कि उत्तेजनात्मक लोगों को भड़काने से, भड़काऊ भाषण देने से वोट मिलेगा, आ, कल चल के मैं तब मानूंगा कि जागरूक वोटर हो गया जब ऐसे भड़काऊ भाषण देने वाले नेताओं को वो जो है चुनाव में हरा दें और कहें कि नहीं, हम नहीं आए, आ, इस तरह को स्वीकार है हमारे लिए।
जी। वाकई में आपने कार्यक्रम के शुरुआत में आ, आपने कहा कि युवा लोकतंत्र को गाड़ी को चलाने वाले ड्राइवर हैं और ड्राइवर के हाथ में अगर चाबी नहीं होगी तो गाड़ी कैसे चलेगी, और चाबी है जागरूकता, और इसी चाबी को और ज्यादा शार्प और ज्यादा एक्टिव बनाने की इस वक्त कोशिश चुनाव आयोग की, और इससे ज्यादा आसान एग्जाम्पल से शायद नहीं समझाया जा सकता। बहुत बहुत शुक्रिया के जी सुरेश जी, आप स्टूडियो आए और आपने इस अहम चर्चा में हिस्सा लिया। चक्षु जी, आपका भी सर बहुत बहुत शुक्रिया आप स्टूडियो में आने के लिए, और आप सभी लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया Genext में शामिल होने के लिए, अपने सवालों से इस विषय को और भी गंभीरता से और भी आसानी से समझने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का। तो आज के लिए Genext में इतना ही। आज हमारी कोशिश थी कि चुनाव आयोग ने जो सुझाव दिया है कि 15 से 17 साल की युवा युवतियों को पाठ्यक्रम के जरिए चुनाव के बारे में और ज्यादा जागरूक किया जाए, इसके क्या मायने हैं, इसके क्या फायदे आने वाले भविष्य में होने वाले। पूरी टीम को दीजिए आज के लिए इजाजत। नमस्कार।